तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। तो गाइस आज हम दोबारा से खेलने जा रहे हैं rope frog ninja hero game. तो यार जैसा कि आप सभी लोग को याद ही होगा कि यार लास्ट वाली वीडियो में मैंने आप लोग को दिखाया था कि यार घोस्ट जो है वो न्यूट्रल को मार दिया था हवा में उड़ा के, ठीक है भाई। मतलब हद है यार, उन्होंने मतलब क्या ही और पता नहीं क्या कर रखा था, जादू सा कर रखा था भाई वहाँ पे हस्की के घर के सामने भी, एंड मोस्टली हर जगह पे जादू उन्होंने कर रखा था। वहाँ पे मैनेजर के घर के सामने भी कर रखा था कि जब हम गाड़ी लेके गए तुरंत हम हवा में उड़ गए। मुझे उसका ये नहीं पता चला कि हम उड़े कैसे, बट जैसे भी थे, बट हाँ उसने उड़ाया था हमें। एंड उसके बाद हम प्रीस्ट से मिले थे उससे पहले, एंड प्रीस्ट ने बोला कि तुम्हें न्यू सिटी जाना होगा एंड वहाँ से एक फ्रूट लाना होगा, ठीक है। और उस फ्रूट का नाम था रिवाइवल फ्रूट। तो गाइस यार अभी तो हम लोगों के पास कुछ नहीं है, मतलब अभी हमें फटाफट से बहुत जल्दी करके न्यू सिटी जाना होगा क्योंकि वीडियो बीच में कट हो गई थी।
गाइस यार हमें नहीं पता।
बट अभी यार हमें जाना होगा बहुत जल्दी करके, because अभी बिल्कुल भी टाइम नहीं है, क्योंकि अगर दोबारा घोस्ट ने अटैक करा तो यार गड़बड़ हो सकती है। मतलब वो शहर में मुझे तो मारना चाहते हैं, लेकिन शहर को और पता नहीं क्यों ख़त्म करना चाहते हैं। भाई तुम्हारी लड़ाई मुझसे है घोस्ट, ना कि शहर के बंदों से, ठीक है। शहर के बंदे बेचारे वैसे ही बेचारे परेशान रहते हैं। तो अभी हम हस्की से अपना पासपोर्ट बन निकलवा लेते हैं एंड फटाफट से चलते हैं न्यू सिटी। तो हस्की से बात करते हैं गाइस फटाफट से। तो ओके गाइस यार हस्की भी यही बोल रहा है कि अभी तुम जल्दी फटाफट से जाओ, उसने मेरा सारा जुगाड़ कर दिया, बस अब हमें एयरपोर्ट पहुंचना है एंड जल्दी से उसी वाली फ्लाइट में बैठना है एंड न्यू सिटी पहुंच जाना है, क्योंकि देखो न्यू सिटी में भाई वो फ्रूट मिलने वाला है हमें। मुझे नहीं पता क्या कहाँ मिलेगा, मतलब एक शॉप होगी, वो फ्रूट का कलर तक नहीं पता भाई मुझे, बस मुझे वहाँ जाके ये पूछना है रिवाइवल फ्रूट, ठीक है ना। और वहाँ पे चर्च वर्च के आसपास होगा वो भी, और वहाँ पे चर्च ढूंढने में मुझे टाइम लगेगा, तो चर्च के आसपास तो नहीं, वैसे वहाँ पे तो चर्च ही नहीं है भाई न्यू सिटी में, आई थिंक सो, ठीक है ना। अभी हम लोग फटाफट से चलते हैं एक शॉप के पास, वहाँ पे ऐसी गन शॉप की तरह एक शॉप होगी, उसी से ले लेंगे भाई, मुझे नहीं पता कहाँ होने वाले, बट अभी तो हम लोग फटाफट से चलते हैं। गन शॉप ढूंढने का काम हमारा है, गन शॉप नहीं भाई, रिवाइवल फ्रूट की जो शॉप होने वाली है उसका ढूंढने का काम हमारा है, वो तो हम खुद ही करेंगे भाई, किसी से क्या ही पता करें। तो अभी तो फटाफट से चलते हैं। मुझे ये समझ में नहीं आता गाइस कि मैं हस्की की गाड़ी लेके क्यों भागाता हूँ भाई। नहीं मतलब हस्की की गाड़ी कोई मजाक है भाई, मतलब कोई भी उठाओ और चलते बनो। तो अभी फटाफट से चलते हैं आगे एंड वो रहा है भाई एस टी बी का एयरप्लेन। फटाफट से मैं यहीं से जंप मार देता हूँ भाई गाड़ी से एंड देर वी गो. पर भाई साहब एच पी देख लो मेरी। अभी फटाफट से गाइस चलते हैं न्यू सिटी इस एयरपोर्ट एयरप्लेन के गाइस।
तो ओके
यार हम वापस से न्यू सिटी आ गए हैं, लेकिन अभी हमें फटाफट से किसी भी चीज़ पे ध्यान नहीं देना है। अभी फटाफट से हमें यहाँ से निकलना होगा एंड जल्दी से जाके भाई बहुत तेज़ी से हमें जाना होगा एंड बहुत जल्दी करके हमें वो फ्रूट लाना होगा, कैसे भी करके लाना होगा, मुझे नहीं पता कैसे लाना होगा, बट हाँ जैसे करके लाना होगा। तो ये अपनी ओल्ड प्लेस है भाई, जिसको याद नहीं है, जिसने पुरानी वीडियो नहीं देखी है वो देख लेना भाई लोग, ये अपनी पुरानी प्लेस है। यहीं से हम बाइक या कार चुराते हैं, इन बंदों की उठाते हैं एंड लेके चले जाते हैं भाई, इनको पता तक नहीं पता चलता, ठीक है। तो अभी तो मैंने एक बंदे की हार्ले उठा लिया है, अभी इसको लेके जाने वाला हूँ मैं बहुत जल्दी से। आवाज़ बहुत ज़्यादा हो रही थी इसलिए मैंने कम करी है गाइस, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है।
वो शॉप किधर होगी, इस, इस वाले पार्ट में होगी शहर के, उस वाले पार्ट में, वो तो मुझे ढूंढना पड़ेगा यार, बहुत ज़्यादा टाइम लगने वाला है आज। बट चलो कोई नहीं, टाइम लगेगा कोई नहीं, बट हाँ घोस्ट से पीछे छूट जाना चाहिए। I think so उसी सिटी में, उसी वाले सिटी के पार्ट में होनी चाहिए, क्योंकि वो पार्ट बहुत बड़ा है, ठीक है। तो अभी देख लेते हैं किधर हमें जाना होगा, कैसे करके। ऑलरेडी बाइक बहुत ही स्पीड में चल रही है। ओए भाई हटा ले, मतलब एक्सीडेंट करवाना ज़रूरी है भाई। तो गाइस जिन बंदों को समझ में नहीं आता, पता नहीं रोड के बीच में मस्ती कर रहा था अपने मॉन्स्टर ट्रक से, मॉन्स्टर ट्रक हो गया भाई इसका बंदे का बस क्या ही बताऊँ क्या हो गया। तो अभी तो गाइस फटाफट से हमें इधर जाना होगा, ठीक है। तो अभी फटाफट से मैं चलता हूँ इधर बहुत जल्दी से, क्योंकि यार आज न्यूट्रल की जान का सवाल है, ठीक है ना, न्यूट्रल मर सकता है गाइस। ओके तो अभी इधर को देखते हैं किधर किधर जाना है मेरे को। ओके अबे भाई इन्फर्नस गाड़ी लेके भी तुम पागल हो रखे हो यार। ओके ये तो शायद से अपना, अरे ये क्या चीज़ है, एक से यही शॉप है क्या भाई? नहीं ये नहीं है यार, ये तो पुलिस डिपार्टमेंट सा लग रहा है मेरे को। ओके जो भी है चलो अभी छोड़ रहे हैं। इधर तो नहीं है क्या यार, कौन सी शॉप है भाई वो, यही है क्या? नहीं यार ये तो नहीं है। ओके वो है शायद से, यही है भाई। ओके खुली भी हुई है। ओके गाइज तो शायद यही शॉप है। वैसे भी उसने बोलता कि गन शॉप के साइड में होगी। ओके तो गाइज यही शॉप है। अभी मैं फटाफट से अंदर जाके रिवाइवल फ्रूट लेके आता हूँ उस बंदे से जो कि अंदर भी होगा, वो प्रीस्ट का दोस्त है। अभी फटाफट से अंदर जाके उससे मैं फ्रूट लेके आता हूँ एंड वापस से चलते हैं अपनी। तो ओके गाइज मैंने बहुत जल्दी करके उससे फ्रूट भी ले लिया है भाई, हमें किसी भी चीज़ की देरी नहीं करनी है अभी। और एक बार इधर चल के देखते हैं कि ये क्या चीज़ है भाई। ओके ये गन शॉप है क्या हमारे यार? ओके शायद से यही अपनी गन शॉप होने वाली है। ओके ये टॉप ब्लू क्या है भाई? हाँ हाँ ओके ओके तो ये रही हमारी गन शॉप, इसके अंदर हम गन ले सकते हैं। बट अभी हमें गन की ज़रूरत नहीं है अभी भाई, हमें जल्दी से जाना है, बहुत जल्दी करके हमें पहुंचना होगा वापस से एयरपोर्ट, जो कि ज़्यादा दूर नहीं है यहाँ से, मतलब बिल्कुल सामने है, वो ब्रिज क्रॉस करके उधर जाना है, फिर एयरपोर्ट पहुँच जाएंगे। एंड वहाँ से सीधा निकलते हैं भाई अपनी ओल्ड सिटी वापस से, क्योंकि देखो गाइस अगर हम ओल्ड सिटी नहीं जाएंगे तो हम घोस्ट को ख़त्म नहीं कर पाएंगे, मतलब उनकी, उन्हें शांति नहीं दे पाएंगे। वैसे मैंने सुना है कि यार घोस्ट को मतलब अगर उसे शांति दिलाने तो उनकी आखिरी विश पूरी करनी पड़ती है, और मुझे पता है उनकी आखिरी विश क्या होने वाली है भाई। उनकी आखिरी विश होने वाली है न्यूट्रल को मारना, ठीक है भाई। अबे यार ये क्या सीन हो गया था भाई, ये तो भाई फिल्म का सीन हो गया, जैसे पिक्चर नहीं होती मूवीज, उनका सीन हो गया भाई। मतलब ऊपर से बस गिर रही है, बस के जस्ट नीचे से बिल्कुल बहुत ही कम टाइम में एकदम बाइक निकल गई। तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है गाइस, अभी तो हम एयरपोर्ट पहुंच गए हैं बहुत जल्दी। एंड अब बस हमें अंदर की तरफ एक लेफ्ट कट मारना होगा पूरा। अरे भाई साहब क्या यार इसी टाइम पे एक्सीडेंट होने जरूरी है क्या भाई? चलो गाइस ये छो-, छोटे मोटे एक्सीडेंट चलते रहते हैं, नेवर माइंड। अभी फटाफट से चलते हैं अंदर।
ऑलमोस्ट पहुंच गए हैं यार हम लोग। और इसके बाद हमें फिर प्रीस्ट से मिलना होगा। प्रीस्ट से मिल प्रीस्ट से मिलने के बाद बाकी सीन अभी बाद में देखते हैं क्या करना होगा, वो तो प्रीस्ट ही बताने वाला है गाइज। ओके तो सामने फ्लाइट है हमारी जो कि एकदम अब निकलने वाली है, तो अभी जल्दी से चलते हैं एंड पहुँच लेते भाई। उतर जा भाई बाइक से, बाइक की ज़रूरत नहीं है अब हमें, जिसकी भी हार ले भाई आके ले जाना। तो चलिए गाइज हम जल्दी से वापस से ओल्ड सिटी चल लेते हैं फटाफट से। ओके गाइज यार फाइनली अब जाके मैं अपनी ओल्ड सिटी वापस आ गया हूँ। पूरे दो घंटे ट्रैवलिंग करने के बाद भाई मैं अपनी ओल्ड सिटी वापस आया हूँ। एंड अब मुझे नहीं पता भाई मेरे पास रिवाइवल फ्रूट इवन अब भी है, और बस अब मुझे अभी ले जाके उसको एक बार हस्की से बताना है कि हाँ मैं ले आया हूँ, इतने का खर्चा हुआ है। भाई उस बंदे ने मतलब हस्की के नाम पे लिख दिए हैं पैसे, पता कितने लिखे हैं भाई, दो लाख डॉलर। मतलब हद है यार, एक फल के लिए इतना कुछ ज़्यादा ही नहीं हो गया भाई। तो यार उनकी अब देखो भाई वो अटैक हम पे ऐसे नहीं करेंगे जब तक उनका खुद का मन नहीं होता, जब तक वो हम पे अटैक नहीं करते, ठीक है। अब उनका अटैक करवाने का एक उसने मुझे प्रीस्ट ने एक उपाय बताया था, वो खुद ही वो करने वाला है प्रीस्ट उस काम को। बस एक बार हस्की को बता देता हूँ मैं फटाफट से कि मैं ले आया हूँ एंड इतने का खर्चा हुआ है भाई, और ये खुद ही पेमेंट कर देगा उसको, मुझे नहीं पता कैसे करने वाला, बट जैसे भी करेगा कर देगा। एंड फिर हमें वहाँ पे प्रीस्ट पे जाना होगा। तो चलिए हस्की से बात कर लेते हैं।
तो
ओके गाइस फाइनली मैंने हस्की से बात कर लिया है एंड हस्की बोल रहा है कि अभी तुम फटाफट से जाओ बिना टाइम वेस्ट करे एंड एकदम वहाँ पे रस्से मार के मत जाना, क्योंकि भाई देखो एकदम जाने का कोई फ़ायदा तो होता नहीं है भाई। यहाँ से जाएंगे बस सीधा सीधा रास्ते से जाएंगे ना भाई, हम डॉन है भाई, डॉन की भी हवा टाइट हो गई जब घोस्ट का नाम सुना था। तो अभी तो फटाफट से अंदर हम तो आ गए हैं एंड अभी बस हम प्रीस्ट को आवाज़ मारते हैं, बाहर बुलाते हैं एंड प्रीस्ट से देखते हैं क्या होने वाला भाई। मतलब भाई अब देखते हैं क्या करना है भाई, प्रीस्ट खुद ही बताएगा हमें क्या करना होगा रिवाइवल फ्रूट के साथ। तो ओके गाइस यार फाइनली मेरी प्रीस्ट से बात हो गई है। प्रीस्ट बोला है कि तुम पीछे जाओ एंड वहाँ जाके अभी तुम्हें अपना रिवाइवल फ्रूट रेडी रखना होगा। मैं उन तीन आत्माओं को बुला लूँगा जो कि तुम पे हमेशा हमला करती रहते हैं, तीन घोस्ट, उन तीनों को मैं बुलाऊंगा एंड उनका एंड मैं करूँगा। बस तुम्हें अपना फ्रूट रेडी रखना है, ठीक है। एट the time तुम्हें खा लेना है उस फ्रूट को एंड तुम्हें जो मंत्र मैं बोलूँगा वो तुम्हें बोलना है, ठीक है। तो अभी तो यार मंत्र बोलने के लिए मैं रेडी हूँ फटाफट से, क्योंकि यहीं पे पता नहीं, मुझे नहीं पता कहाँ करने वाला है वो अपने यज्ञ जो भी करता है भाई, वो जो भी होता है गाइस वो मुझे कमेंट्स में बताना कि क्या होता है भाई। तो अभी तो वो आने वाला होगा, तो इतने हम वेट कर लेते हैं। मुझे नहीं पता किधर करने वाला है। और ये क्या चीज़ है भाई, अबे ये क्या चीज़ है भाई। तो गाइस अगर आप लोग चाहते हो कि मैं इसकी मिस्ट्री फाइंड आउट करूँ कि ये है क्या चीज़, तो मुझे कमेंट्स में बताओ। एंड इस वीडियो पे दो पूरे चार सौ लाइक्स, ठीक है। अगर चार सौ लाइक्स आते हैं तो मैं इसकी मिस्ट्री खुद फाइंड आउट कर दूंगा। तो यार अभी तो वो आने वाला होगा, तो चलिए अभी हम वेट कर लेते हैं। तो ओके गाइस यार प्रीस्ट बोल रहा है कि मुझे यहाँ पे जाना है एंड वो आ जाएगा अभी, मुझे बस यहाँ पे खड़े होना है, इस कवर को देखना है एंड देखते कि क्या होने वाला भाई। मुझे तो ये भी नहीं पता कि क्या होने वाला है एंड अभी जो भी होगा भाई पता नहीं है मुझे क्या होगा भाई, जो भी है। तो चलिए गाइस वेट करते हैं प्रीस्ट के आने का।
ओके गाइस
यार मैंने जब ये अपना रिवाइवल फ्रूट खाई, ये देखो भाई मेरे पीछे क्या होने लगा। अभी देखो मैं पीछे मुड़ के तो दिखा नहीं सकता हूँ, बट ये जो भी चीज़ है भाई ख़त्म हो गई है।
फाइनली अभी मैं वापस मुड़ सकता हूँ। ओके गाइज यार जैसे ही मैंने रिवाइवल फ्रूट खाया ये हुआ। एंड अभी यार मुझे कोई, मुझे लगता है कि कोई यार मेरे के एचपी का डैमेज दे रहा भाई, ये क्या हो रहा भाई, मुझे को खुद समझ में। अबे आग भी लग गई भाई, ओ नो यार मैं तो मरने वाला हूँ यार, ऐसे तो मैं मर जाऊंगा भाई। अबे नहीं, अबे भाग यार, न्यूट्रल क्या कर रहा है भाई ये, अबे क्या है भाई, अबे अबे क्या है, ओ नो भाई ये bomb, oh shit man, wait what, मैं मरा नहीं गाइज। अभी ये क्या हुआ, अभी तो मैं वहाँ मर गया था भाई, मुझे नहीं पता क्या हुआ। एंड यहाँ पे मैं इस जगह पे कैद हो गया हूँ भाई। अभी ये तो मेरे को लगता है वहाँ का मतलब चर्च नहीं है उसके ऊपर की जगह। हाँ भाई वहाँ पे खड़ा होकर मैं प्रीस्ट से बात कर रहा था, मुझे अच्छे से याद है भाई। ओ यार ये हुआ क्या, ओ भाई यानी कि मैं सपना देख रहा था, यानी कि जब मैंने रिवाइवल फ्रूट खाया तो उसे खाने के बाद जो घोस्ट है वो तो मर गए, लेकिन मैं बेहोश हो गया था। एंड मुझे उस प्रीस्ट ने मुझे यहाँ पे कैद कर लिया। प्रीस्ट ने किया, मुझे नहीं पता किसने किया है, बट अब यहाँ से मैं निकल जाऊँगा ईजिली, मुझे यहाँ से निकलने का रास्ता पता है। ओ भाई ये कितना बढ़िया सीन था यार, मतलब हम लोग सपना देख रहे थे कि हम में आग भी लग गई एंड हम मर भी गए, एंड वहाँ पे पता नहीं एकदम से धमाका हो गया भाई, पता नहीं क्या था, बट जो भी था वो भाई मैं तो निकल गया हूँ यहाँ से, मुझे नहीं पता कैसे निकला हूँ। ओ भाई ये क्या है भाई, एक सेकेंड यार ये प्रीस्ट की कोई चाल तो नहीं थी, मतलब प्रीस्ट कभी हमारे साथ मजाक कर रहा हो, वो घोस्ट ना हो एंड प्रीस्ट हमें हमारे साथ मजाक कर रहा हो जैसे उसने रिवाइवल फ्रूट मंगवाया है, क्योंकि रिवाइवल फ्रूट तो भाई रिवाइव करने के लिए होता है अपने आप को, जैसे मर जाते हैं। अब मुझे तो पता नहीं है क्या है भाई, इसका ही कुछ हो गया, मुझे नहीं पता, बट चलो जो भी है गाइज अभी फ़िलहाल हम बच गए हैं, वही ज़रूरी है। अब ये खुशखबरी हम देने वाले हैं गाइज अपने हस्की को, ठीक है। तो अभी यहाँ से चलते हैं फटाफट से, तो अभी यहाँ से हम निकल के हस्की के पास पहुँचते हैं सीधा। तो ओके गाइज यार मैंने हस्की से बात कर लिया एंड हस्की भी यही कह रहा है कि बहुत बढ़िया, अब तो तुम बच गए हो एंड अभी सेफ रहो। एंड अभी इसको भी शक होने लगा है भाई, जब मैंने इसको पूरी कहानी बताई तो अब ये भी बोल रहा है कि इसको भी शक हो रहा है। तो चलिए वो तो हम नेक्स्ट वीडियो में फाइंड आउट करने वाले हैं। तो आप लोग को वीडियो कैसी लगी कमेंट्स में बताना। इस वीडियो पर लाइक एम रखता हूँ ओनली 400 लाइक्स, उम्मीद है कंप्लीट करा दोगे। अगर आप चैनल पर न्यू हो तो फटाफट से यार चैनल को सब्सक्राइब कर दो एंड फटाफट से लाइक बटन दबा दो इस वीडियो का, गोल कंप्लीट करा देना। एंड मैं आप लोग को मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।